स्वामी प्रसाद मौर्य अपने आप को दलितों और पिछड़ों का नेता बताते हैं और उनका कहना है कि भाजपा सरकार में दलितों पिछड़ों का उत्पीड़न हो रहा है, इसीलिए उन्होंने इस्तीफा देकर समाजवादी पार्टी ज्वाइन करने की शुरुआत की है। हमारे साथ सलेमपुर के सांसद ravindra kushwaha हैं, उनसे पूछेंगे, बात करेंगे कि दलितों पिछड़ों की राजनीति में स्वामी प्रसाद मौर्य कहां तक फिट बैठते हैं। सांसद जी, अ, स्वामी प्रसाद मौर्य को तो आप अच्छी तरह जानते हैं, क्या है उनकी राजनीति और प्रदेश में दलितों का किस तरह से उत्पीड़न हो रहा है, क्या वाकई में वो सच बोल रहे हैं?
स्वामी प्रसाद मौर्य लफ्फाजी कर रहे हैं और सीधी सी बात है कि पाँच साल सत्ता में रहने के बाद अब उनको याद आया है कि दलित, पिछड़े और वंचित वर्ग का उत्पीड़न हो रहा है, जबकि हम उनसे पूछना चाहते हैं कि ये ऐसे महाभ्रष्टाचारी आदमी हैं जो चार बार लगातार मायावती मुख्यमंत्री रहीं, उनकी सरकार में मंत्री रहे, उसके बाद भी ये दलित, पिछड़े और वंचित लोगों का विकास नहीं कर पाए। उसके बाद अवसर दे करके भारतीय जनता पार्टी में आए अपने सुविधाजनक राजनीति की वजह से, और पाँच साल सुविधा भोगने के बाद आज बेबुनियाद आरोप लगा करके जिस तरीके से ये दलित, पिछड़े और वंचित की बात कर रहे हैं, हम समझते हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य खास करके मौर्य शाक्य सैनिक कुशवाहा समाज के ठेकेदार नहीं हैं और जिस तरीके से इस समाज को बेचने का काम वो कर रहे हैं ये कतई सफल नहीं होने वाला है कि क्योंकि कुशवाहा मौर्य शाक्य सैनिक समाज के लोग पिछड़े जरूर हैं, लेकिन राजनीतिक रूप से वो चेतनाग्रस्त हैं और निश्चित रूप से स्वामी प्रसाद मौर्य के बहकावे में कोई इस समाज का व्यक्ति आने वाला नहीं है, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य ने केवल और केवल अपने व्यक्तिगत स्वार्थ की बात की है, अपने परिवार की बात की है, अपने बेटा बेटी की टिकट की बात करते हैं और अपने दामाद की टिकट की बात करते हैं। और अब उसी के आधार पर जो समाजवादी पार्टी के लोग समझ रहे हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य बहुत बड़े नेता हैं, हम लोग नहीं मानते हैं कि स्वामी प्रसाद का कोई वजूद कुशवाहा शाक्य सैनी मौर्य समाज में है, इसलिए कि उन्होंने हरदम सुविधा की राजनीति की है। जब मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उनके राज में प्रताड़ना के वजह से गैर यादव जो जातियां थीं वो जातियां एकदम से भड़की हुई थी और उनको एक विकल्प चाहिए था। उस विकल्प के रूप में उस समय बहुजन समाज पार्टी दिखाई दी, वो बहुजन समाज पार्टी के साथ चले गए। लेकिन हम आज कहना चाहते हैं कि 2014 के लोकसभा के चुनाव में जब मोदी जी आए थे, उस समय न स्वामी प्रसाद मौर्य थे, न दारा सिंह चौहान थे, न हमारे केशव मौर्य जी थे, वो भी एमएलए थे।
लेकिन उस समय पूरे देश के दलित, पिछड़े, वंचित वर्ग के लोग मोदी जी के साथ पूरी ताकत के साथ खड़े हो गए और उत्तर प्रदेश में अकेले तिहत्तर सीट जीत करके भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी।
लेकिन उनका सांसद जी कहना यह है कि दलितों और पिछड़ों के लिए सरकार ने बहुत कुछ नहीं किया, मोदी जी भी पिछड़ा वर्ग से आते हैं, तो आप क्या कहेंगे? आप कुछ सरकार की उपलब्धियां गिना सकते हैं?
हम ये कह सकते हैं कि मोदी जी और योगी जी के, मोदी जी के सात साल के शासन और योगी जी के पाँच साल के शासनकाल में जनता के आम जनजीवन में जो योजनाएं उन्होंने लागू की हैं वो प्रभावित हुई हैं। सवेरे जब व्यक्ति उठता है, अपने घर के इज्जत घर में शौचालय में जाता है तो उसको याद आता है कि ये योगी जी और मोदी जी का दिया हुआ है। जिस घर में महिला रहती है उसके आवास नहीं थे, प्रधानमंत्री आवास उसको मिल गया, उसको दिन रात याद है कि ये मोदी जी ने दिया हुआ है। उसके घर में जब बच्चा स्कूल जाता है और उसकी माँ जब गैस का बटन खोल करके उसके लिए टिफिन तैयार करती है और जिस चावल और राशन, चावल और गेहूं जिससे खाना बनता है उसको लेकर के और गैस खोलने तक उसको याद आता है कि ये राशन भी योगी जी ने भेजा है और ये गैस का कनेक्शन भी हमको योगी जी और मोदी जी की सरकार ने दिया है। जब घर में वो बिजली का बटन दबाती है और उजाला होता है तो उसको याद आता है कि ये उज्ज्वला योजना के अंतर्गत हमको फ्री में बिजली का कनेक्शन देने का काम मोदी योगी जी की सरकार ने किया है। हमारे किसान भाई हैं जिनके पास कभी जब खेती करने जाते थे तो कर्जा लेना पड़ता था, लेकिन जब दो हज़ार रुपये हर तीन महीने पर उनकी जेब में आता है तो उनको याद रहता है कि ये मोदी योगी जी का दिया हुआ है। उनको खाद बीज कीटनाशक का कोई संकट नहीं है, खेती अच्छी अपना कर रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं उनके घर में कोई बीमार अगर पड़ता है तो वो भी ये समझ के चलते हैं कि चिंता की कोई बात नहीं है, इसलिए कि आयुष्मान कार्ड हमारे पास है, पाँच लाख तक भी अगर दवा का खर्चा होता है तो मोदी योगी ने हमारी व्यवस्था कर दी है। बगल में हमारे 30-40 किलोमीटर के अंदर में मेडिकल कॉलेज बन गया है, हमारे 70-80 किलोमीटर की दूरी पर एम्स हमारा बन गया है। तो ये सारी चीज़ें जो है जो दिया है मोदी योगी की सरकार ने, तो आम जनता के वो जनजीवन में है। सवेरे से लेकर के जब सवेरे उठता है और जब तक सो नहीं जाता है तब तक उसके जनजीवन में मोदी योगी जी की सरकार की योजनाएं का लाभ ले रहा है।
तो उस उसके बाद भी ऐसे आरोप लगा रहे हैं, तो उसके पीछे क्या वजह है? क्या आपको लगता है कि उनका जो टिकट है और उनके जो चाहने वाले टिकट जिनको दिलाना चाहते थे वो कट रहे थे, इसलिए उन्होंने फैसला लिया?
उनका ये निजी स्वार्थ है और सीधी सी बात है कि वो कुंठित है। कुंठित इसलिए है कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य है और आज उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े नेता पिछड़े दलित वंचित वर्ग के केशव मौर्य हैं। और केशव मौर्य को जिस तरीके से समाज ने और सर्व समाज ने लगभग अपना नेता माना है, और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी में उनका कद बढ़ा है तो उससे कुंठित होकर के स्वामी प्रसाद मौर्य भाग करके समाजवादी पार्टी में गए हैं। और हम कह सकते हैं कि पिछला जो रिकॉर्ड है, मुलायम सिंह सरकार का हो या अखिलेश का सरकार का हो, कभी आज तक कोई भी गैर यादव पिछड़ी जाति का व्यक्ति कैबिनेट मंत्री तक नहीं बना है। उनके सरकार में सबसे पहले नंबर पर यादव आते थे, फिर मुस्लिम आते थे, उसके बाद और जातियों को वो कैबिनेट बनाते थे और जो अति पिछड़ी जातियां हैं उनको राज्य मंत्री का झुंझुना थमा करके वो रखते थे। यही काम करने वाले हैं अखिलेश जी, जो पहले भी हुआ है। और ये जब जाएंगे तो अपने को ठगा महसूस करेंगे। आने वाले समय में इनको मालूम होगा कि हमने कितने बड़ी गलती किया था।
अच्छा, अगर बात करें तो जातियों की बात करें, जातीय समीकरण जो बन रहे हैं उसके हिसाब से आप क्या मानते हैं? स्वामी प्रसाद मौर्य, बाबू सिंह कुशवाहा, ऐसे तमाम नेता कितना चुनाव में प्रभाव डालेंगे?
हमको नहीं लगता है कि ये जाति जो के नाम पर जो नेतागिरी कर रहे हैं उनका कोई असर पड़ने वाला है। इसलिए कि मोदी जी ने जो नारा दिया, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, उस आधार पर हम चौदह से 2014 से 2017, 2019, तीन चुनाव से हम देख रहे हैं कि ये जाति समीकरण टूट चुके हैं। कोई जातिवाद निचले स्तर पर नहीं है। कुछ लोग हैं जो जाति के नाम पर राजनीति करते हैं। आज हम कह सकते हैं यादव को भी वही लाभ मिल रहा है जो दलित को मिल रहा है, जो सवर्ण को मिल रहा है, बिना किसी भेदभाव के, चाहे वो जाति का हो, चाहे धर्म का हो, चाहे हमारे मुसलमान भाई हो। ये सारी योजनाएं जो मैंने बताई हैं, सबसे ज़्यादा लाभ अगर किसी को मिला है तो दलित वर्ग और हमारे मुसलमान भाइयों को मिला है। और सबको समान रूप से हमारी सरकार देखती है और जाति के नाम पर हमारी सरकार काम नहीं करती है। देश का सर्वांगीण विकास हो, समाज का सर्वांगीण विकास हो और सभी लोग आगे बढ़ें, देश सशक्त हो, हमारा देश शक्तिशाली हो, देश समृद्धशाली हो, मजबूत हो, इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी आगे चलती है।
तो स्वामी प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी में जा रहे हैं, जैसा कि अखिलेश यादव ने ट्वीट भी किया है, तो आपको क्या लगता है समाजवादी पार्टी को इससे फायदा होगा?
समाजवादी पार्टी को कोई फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि ये नेता जा रहे हैं, जनता नहीं जा रही है। जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, इसलिए कि भारतीय जनता पार्टी ने उनका ख्याल रखा है, उनके हर दुख सुख का ख्याल रखने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। और यादवों की लाठी खाने के लिए पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित, वंचित नहीं जाएगा, क्योंकि गांव के स्तर पर जब हम लोग देखते हैं कि कोयरी हो, कुहार हो, लोहार हो, चौहान हो, विश्वकर्मा हो, ये जो अति पिछड़ी वर्ग के लोग हैं, इन्हीं के ऊपर यादव लोगों की लाठियां चलती हैं और वो उन्हीं का खेत जोतते हैं, डांट जोतते हैं, उनके साथ गुंडई करते हैं, उनके साथ अत्याचार करते हैं। ये बात गांव के लोगों को मालूम है और उनको लगता है अखिलेश यादव अगर आएंगे तो हम लोगों के ऊपर लाठियां चलेंगी, अत्याचार होगा, गुंडई होगा, कोई थाना पुलिस में कहीं सुनवाई नहीं होगी। चूंकि इसके पहले तीन बार मुलायम सिंह जी को और एक बार अखिलेश यादव की सरकार को लोगों ने देखा है, वो जो पीड़ा है, जो उत्पीड़न है, दलित समाज, पिछड़े समाज, वंचित वर्ग के लोग भूले नहीं हैं। इसलिए आज जिस तरीके से योगी जी ने उत्तर प्रदेश में कानून का राज कायम किया है, आज किसी गुंडा बदमाश की हिम्मत नहीं है कि किसी भी पिछड़े दलित चाहे वंचित हो, चाहे किसी भी वर्ग के ऊपर कोई हाथ उठा सके। अगर हाथ उठाया है तो उसका हाथ हम कह सकते हैं कि तोड़ दिया गया। और जो बदमाशी किया और जिस तरीके से भू माफिया रहे, जिनके ऊपर बुलडोजर चला है, जिनके नाम का आतंक हुआ करता था, उस आतंक को खत्म करके जिस तरीके से योगी जी ने कानून का राज स्थापित किया है, तो गांव का आज ग्रामीण जब बाजार जाता है, सब्जी खरीद के लेके जाता है, तो जो लोग ये महंगाई की बात करते हैं तो कहता है कि ठीक है, हमको दो पैसा महंगा जरूर मिल सकता है, लेकिन मैं सुरक्षित अपने घर जा रहा हूं, हमको इस बात की चिंता नहीं है कि बीच में कोई हमारा पैसा छीन लेगा, कोई हमसे गुंडई करेगा। इसलिए
बहुत बहुत शुक्रिया ravindra kushwaha जी सांसद हमारे साथ थे और उनका कहना है कि स्वामी प्रसाद मौर्य कुंठित हैं, लफ़्फ़ाज़ी कर रहे हैं। वो अगर समाजवादी पार्टी में जा रहे हैं तो वो अकेले जा रहे हैं, उनका वोट बैंक नहीं जा रहा है और उनका आने का समाजवादी पार्टी को कोई लाभ नहीं मिलेगा। कैमरे सहयोगी जितेंद्र के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।